नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आई होप सब अच्छे होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बेल्ट और आस्तीन का ड्राप काटना सिखाऊंगी। तो पहले हम बेल्ट का नाप देख लेते हैं। बेल्ट की लंबाई है हमारी दस इंच। तो पेपर पे सबसे पहले लंबाई दस इंच ड्रॉ कर लेंगे। दस इंच पे एक मार्क कर देना है। इसके बाद हमारे बेल्ट की चौड़ाई है फोर बाय चार बाय साढ़े चार। इसका मतलब है कि एक साइड से हमें साढ़े चार नापना है और एक साइड से चार नापना है। ये पीछे की साइड है, इधर से हमें चार इंच मापना है। तो चार इंच ऊपर मार्क कर देंगे। ये चार इंच पे मार्क कर दिया है और नीचे लाइन मिला देंगे और इधर साढ़े चार मापना है। ये हमारे आगे की साइड है बेल्ट की, यहाँ से मैंने साढ़े चार इंच पे मार्क कर दिया है। अब चार इंच की लाइन से हमें सीधी एक लाइन खींचना है। ये सीधी लाइन खींच दी है चार इंच की लाइन से मिलाते हुए। अब जो साढ़े चार इंच का जो मार्क है ये वाला, इससे हम थोड़ा सा गोलाई देते हुए इस सीधी लाइन से मिला देंगे। ज़्यादा गोलाई नहीं देना है, स्टार्टिंग में थोड़ी सी गोलाई देते हुए हल्के हल्के नीचे जाके उस लाइन से हम इसे मिला देंगे। तो ये हमारा बेल्ट ड्रॉ हो चुका है। अब हम इसे कट कर लेंगे। गोलाई को कट करना है इसमें, वो सीधी सीधी लाइन को कट नहीं करना है। ये हमारा बेल्ट तैयार हो गया है। अब हम काटेंगे आस्तीन। आस्तीन की लंबाई है हमारी 4.6, नीचे की चौड़ाई है साढ़े छः, कांख है नौ। एक पेपर लेना है पूरा और इसे बीच में से फोल्ड कर देना है। ये मैंने बीच में से फोल्ड कर दिया है। इसको फोल्ड वाली साइड अपने साइड रखें। अब हमें लेना है सबसे पहले नीचे की चौड़ाई। नीचे की चौड़ाई है हमारी साढ़े छः इंच। तो नीचे की चौड़ाई हमें ये यहाँ से मापना है, इधर से फोल्ड वाला हिस्सा मेरे साइड है, यहाँ से हम साढ़े छः इंच मापेंगे। साढ़े छः इंच पे एक मार्क कर देना है।
इसके बाद हम लंबाई लेंगे। लंबाई है हमारी 4.6, तो लंबाई हमारी फोल्ड साइड से लेना है। जो फोल्ड साइड है उसमें हमें लंबाई मापना है 4.6। किसी को 4 इंच आस्तीन रखना है तो उसके लिए हम 4.6 लेंगे, किसी की 5 इंच है तो 5.6 लेंगे इस हिसाब से। अब हमारी कांख की चौड़ाई है 9 इंच, तो जहाँ पर 4.6 इंच का मार्क किया है वहाँ से हम 9 इंच मापेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये लाइन ड्रॉ कर दी है 9 इंच पे, 9 इंच का एंड है वहाँ पे एक मार्क कर देंगे। ये जो जहाँ पर 9 इंच का मार्क किया है वहाँ से हम 3 इंच नीचे की साइड मापेंगे, 3 इंच, 3 इंच पे मार्क कर देंगे। और ये जो 3 इंच का मार्क है इसे हम नीचे 6.5 इंच वाले मार्क से मिला देंगे और एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। और ये जो लाइन ड्रॉ करी है इसका जो पॉइंट है यहाँ से हम गोलाई देते हुए आस्तीन बनाएंगे, गोलाई देते हुए इसे सीधी लाइन से मिला देंगे। अब एक मार्क हम थोड़ा सा अंदर की ओर मार्जिन छोड़ते हुए एक लाइन और खींचेंगे, जिस प्रकार मैंने खींची है बीच बीच में। ये आपको बाद में समझ में आएगा कि ऐसा मैंने क्यों ड्रॉ किया है। अब हम पहले ऊपर वाली लाइन से ही कट करेंगे, ध्यान से देखना कैसे कट करा है। ये पहले ऊपर वाली लाइन कट कर ली है। अब हमें इस आस्तीन को खोलना है। ये थोड़ा सा बचा था वो कटिंग की है मैंने। इसके बाद ये वाली जो लाइन है इसे हम ऐसे कट नहीं करेंगे, डबल फोल्ड में इसे खोलेंगे। ये मैंने आस्तीन खोल दिया है, उसको हमें सिंगल ही कट करना है, सिर्फ एक साइड ही, दोनों साइड कट नहीं करना है। अब इस लाइन से कट कर लेंगे, इतना और बाहर निकाल देंगे। ये आपको सिलते टाइम पता चलेगा। ये जो हमारी ज़्यादा मार्जिन वाली जो है ये आगे की साइड लगेगी, इससे कि हमारे कांख में झोल वगैरह नहीं आता है, इसलिए इसमें ज़्यादा कटिंग की जाए।